हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का थर्टी चैप्टर करेंगे जिसका नाम है A book speaks. ये हम करने वाले, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में और इस वीडियो के आखिरी में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स भी दूँगा, ठीक है? तो इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखना, ओके? लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। एंड इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए, अगर आप नहीं देखे हो तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको तीसरी क्लास के सारे वीडियोज़ मिल जाएँगे, ओके? चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते क्या है। यहाँ पे देखो क्या दिया आपको, A book speaks. बुक मतलब बच्चों किताब, स्पीक मतलब बच्चों बोलना, ठीक है? अ मतलब बच्चों एक, मतलब कि एक किताब बोली। देखते हो किताब क्या बोल रही है, देखते हैं अभी हमें चैप्टर में क्या क्या दिया गया है। यहाँ पे देखो, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, क्या है, when you drop me on the floor I get stepped on, my sides are sore. When मतलब बच्चों जब, ड्रॉप मतलब गिराना, फ्लोर मतलब ज़मीन, स्टेप मतलब बच्चों चढ़ना, किसी के ऊपर चढ़ जाते हैं उसको बोलते हैं स्टेप, ठीक है। साइड्स मतलब बच्चों किनारा, सोर मतलब बच्चों क्या होता है सूजन, ठीक है। जब चोट लग जाती है तो सूजन आ जाती है उसको बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो किताब क्या बोल रही है, जब, आ, जब तुम मुझे ज़मीन पर गिरा देते हो तब आ, मेरे ऊपर चढ़ चढ़ा जाता है, लोग चढ़ जाते हैं मेरे ऊपर, और जो मेरा किनारा है वो सूज जाता है, सूजन आ जाती है, मुझे चोट लग जाती है, ओके। ऐसे किताब बोल रही है। आगे देखते क्या है, torn out pages make me groan, I feel dizzy if I am thrown. Torn मतलब बच्चों फाड़ना, ठीक है। पेजेस मतलब बच्चों आप बच्चों पन्ने बोलते हैं उसको, ग्रोन मतलब बच्चों दर्द से कराना, फील मतलब बच्चों महसूस करना, डिजी मतलब बच्चों क्या होता है, डिजी मतलब चक्कर आना, ठीक है। देखो यहाँ पे ऐसे चक्कर आना है बुक को ना, उसको बोलते हैं डिजी मतलब चक्कर आना, थ्रोन मतलब फेंकना। अब देखो बुक क्या बोल रही है कि जब मेरे पे, जो भी पेजेस है जब मेरे फाड़े जाते हैं तब मुझे बहुत दर्द होता है, मैं दर्द से कराहती हूँ और मुझे बहुत ही ज़्यादा चक्कर आता है जब मुझे कोई फेंकता है। देखो यहाँ पे बुक को ऐसे चक्कर आ रहा है, ऐसे ही उसको चक्कर आता है, बुक बता रही है, ठीक है। आगे देखते क्या है, every mark and every stain on my covers gives me pain. Mark मतलब बच्चों निशान, स्टेन मतलब बच्चों धब्बा, ठीक है, दाग या धब्बा। आ, कवर मतलब बच्चों आप आ, बोल सकते हो जो, आ, जो उसके ऊपर हम कवर लगाते हैं बुक्स के ऊपर, वो वाला कवर, ठीक है। पेन मतलब दर्द, गिव मतलब बच्चों देना, ठीक है। तो अब देखो बुक क्या बोल रही है कि हर एक जो निशान है और जो दाग या धब्बा है मेरे ऊपर, मेरे कवर के ऊपर, वो मुझे बहुत ही ज़्यादा दर्द देता है, ठीक है। ऐसे किताब बोल रही है। देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं, देखो एक किताब के कवर के ऊपर देखो ऊपर वाले हिस्से पे धब्बा लगा हुआ है, देखो यहाँ पे निशान लगा हुआ है, ऐसे ही, ओके। आगे देखते हैं क्या है अभी, Please don't bend me, if you do I don't want to talk to you. Please मतलब बच्चों कृपया, बेंड मतलब बच्चों मोड़ना, डू मतलब करना, वांट मतलब बच्चों चाहना, टॉक मतलब बच्चों बात करना। तो यहाँ पे देखो अब किताब क्या बोल रही है, किताब बोल रही है कि, कि कृपया करके प्लीज़ मुझे मोड़ो मत, अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुमसे बात नहीं करने वाली हूँ, ऐसे किताब बोल रही है, ठीक है। आगे देखो क्या है, but we will both be friends together if you protect me from the weather. But मतलब बच्चों लेकिन, बोथ मतलब दोनों, फ्रेंड मतलब बच्चों दोस्त, टुगेदर मतलब बच्चों साथ में, प्रोटेक्ट मतलब बच्चों रक्षा करना, वेदर मतलब बच्चों मौसम। अब देखो किताब क्या बोल रही है, अब, अब लेकिन किताब अब लास्ट में क्या बोल रही है कि लेकिन आ, अगर तुम आ, अगर तुम मुझे मौसम से बचाओगे, ठंड गर्म ये सब चीज़ों से अगर तुम मुझे बचाओगे तो हम दोस्त बनकर रह सकते हैं। And keep me clean so that I look a tidy neat and happy book. Keep मतलब बच्चों रखना, क्लीन मतलब साफ, लुक मतलब दिखना, नीट मतलब स्वच्छ, हैप्पी मतलब खुश, बुक मतलब किताब। अब देखो अब किताब क्या बोल रही है, और तुम मुझे साफ रखो ताकि मैं एकदम साफ सुथरी दिखूँ और, और एक अच्छी सी हँसी खुशी रहने वाली किताब दिखूँ, ठीक है। अभी देखो इसके क्वेश्चन है, ये मैंने आपके लिए लिख के रखा है। आप फटाफट पेंसिल और बुक लेके बैठिए और लिख लो, ओके। चलो अभी स्टार्ट करते हैं। तो देखो मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख के रखा है, देखो क्या है, A book speaks. पहला देखो आपको क्या है, गिव मीनिंग, आपको यहाँ पे मतलब शब्दार्थ है। पहला क्या है देखो, सौर। सौर मतलब बच्चों क्या होता है देखते हैं, if a body part is sore it hurts when you touch it और मूव it. यहाँ पे क्या बोला है कि अगर आपका कोई शरीर का हिस्सा सौर है तो वो आपको बहुत ज़्यादा उसमें दर्द होगा जब आप उसको छुओगे या तो हिलाओगे। देखो बच्चों सौर मतलब क्या होता है, सूजन। हमें कहीं सूजन आ जाती है चोट लगने से, कुछ होने से, तो अगर हम उसको छूते हैं या उसे हिलाते हैं तो दर्द होता है, वही यहाँ पे उसका मीनिंग है, ठीक है। सेकंड देखो क्या आपको ग्रोन। ग्रोन मतलब क्या होता है बच्चों देखते हैं, make a sound that shows pain unhappiness. मतलब बच्चों ऐसी आवाज़ निकालना जो आ, दर्द बताता है या तो हमें नाखुशी है, हम खुश नहीं है, वो बताता है। तो देखो बच्चों ग्रोन मतलब अगर आपको आसान शब्दों में बताऊँ क्या होता है, दर्द से कराहना आप बोल सकते हो, ठीक है। थर्ड क्या देखो डिजी। डिजी का क्या मतलब होता है, giddy, to feel as if your head is going round and round. मतलब बच्चों कि सर ऐसे गोल गोल घूमना। अगर आसान शब्दों में आप देखोगे तो हम बोलते हैं उसको चक्कर आना, जब हमें चक्कर आता है तो हम उसे बोलते हैं डिजी, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे अब हमको क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखो, आगे है सेकंड में आपको list the things that make a book unhappy, example dropping the book on the floor. मतलब बच्चों आप ऐसी चीज़ों की लि, लिस्ट बनाओ जिससे एक जो किताब है वो ना खुश होती है। और जैसे आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया जैसे कि एक बुक को ज़मीन पर गिराना। तो देखो आंसर में क्या है, the following things make a book unhappy, मतलब बच्चों ये सब चीज़ें एक किताब को नाखुश करती है। पहला क्या है, tearing out pages from the book, मतलब बच्चों जो किताब है उससे उसके पेजेस फाड़ के निकालना। सेकंड है putting marks and stains on the book, मतलब बच्चों किताब पर मार्क करना पेन या कोई चीज़ से और उस पर दाग धब्बा लगाना, इससे भी किताब नाखुश होती है। थर्ड है बेंडिंग द बुक, मतलब को किताब को मोड़ना, तो उससे भी वो किताब नाखुश होती है, ठीक है। आगे देखते हैं, चलो आगे यहाँ पे देखो आपको क्या दिया हुआ है। हाँ ये देखो अभी आपको यहाँ पे थर्ड में क्या है, what do we have to do to make friends with a book, मतलब बच्चों अगर आपको किताब के साथ दोस्ती करनी है तो क्या करना पड़ेगा। तो आंसर देखो क्या है, to make friend to make friends with a book we must protect the book from the weather, मतलब बच्चों हमें किताब के साथ दोस्ती करने के लिए उसे मौसम से बचाना चाहिए। We must also keep it clean so that it is tidy neat and happy, और हमें उसे साफ रखना चाहिए ताकि वो साफ सुथरी रहे और खुश रहे, ठीक है। इस तरीके से हम किताब से दोस्ती कर सकते हैं। आगे देखो आपको फोर्थ में क्या दिया हुआ है, फोर्थ में देखो आपको क्या है, फोर्थ में आपको read the following and decide what the book will like और डिसलाइक, मतलब बच्चों आपको ये सब पढ़ना है और आपको बताना है कि किताब को uh, कौन सी चीज़ें पसंद है और नहीं पसंद है। वहाँ पे देखो जो पसंद है उस पर राइट, जो नहीं पसंद है उस पर से रॉन्ग का निशान करना, गलत का, ठीक है। फर्स्ट क्या, folding corners corners of pages, मतलब बच्चों कि जो किताब है उसके पेजेस के कॉर्नर के पेज को, कोने के पेज को मोड़ना, तो बच्चों, बच्चों ये तो डिसलाइक हो गया, नापसंद है, तो आपको इसे क्रॉस करना है, रॉन्ग करना है, ठीक है। देखो बच्चों तो आपको देखो यहाँ पे सेकंड में क्या है, सेकंड में आपको यूजिंग अ बुक मार्क, मतलब बच्चों एक बुक मार्क का इस्तेमाल करना, ये आपका राइट रहेगा, ठीक है। थर्ड है आपका wetting your fingers with a spittle when you turn the pages, मतलब बच्चों कि आपकी उंगली थूक लगाकर गीली करना जब आप पेज पलटते हो, ये भी गलत है, ये बुक को पसंद नहीं आएगा। फोर्थ क्या है, putting an open book face downward, मतलब बच्चों एक किताब को खोल के उल्टा उसको रख देना, ये भी बुक को पसंद नहीं आएगा, तो यहाँ पे भी आपको इसे गलत करना है, ठीक है। आगे देखते हैं आपको आगे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो आगे आपको है, देखो यहाँ पे राइम, यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे है राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स मतलब बच्चों क्या होता है कि दो शब्द जो एक जैसी आवाज़ आती हो वो शब्दों से, लेकिन भले से उनका मीनिंग अलग हो, मतलब अलग हो, लेकिन आवाज़ एक जैसी रहनी चाहिए। पहला देखो क्या, फ्लोर। फ्लोर मतलब बच्चों ज़मीन, उसका देखो राइमिंग वर्ड है सोर। सोर मतलब होता है सूजन, ठीक है। तो देखो मतलब अलग है लेकिन आवाज़ एक जैसी है ना, देखो फ्लोर सोर। सेकंड है ग्रोन। ग्रोन मतलब बच्चों कराहना, दर्द से कराहना, इसका देखो राइमिंग रहेगा थ्रोन मतलब फेंकना, तो देखो ग्रोन थ्रोन एक जैसी आवाज़ है। थर्ड आपका स्टेन। स्टेन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो दाग धब्बा, और इसका देखो राइमिंग है पेन मतलब दर्द, तो देखो ये दोनों की आवाज़ सेम सेम लग रही है, स्टेन पेन, ओके। फोर्थ है डू, इसका राइमिंग रहेगा यू, देखो दोनों की आवाज़ सेम है, डू यू. फिफ्थ है आपको टुगेदर मतलब बच्चों साथ में, इसका देखो राइमिंग रहेगा वेदर मतलब मौसम। देखो आवाज़ सेम है, टुगेदर वेदर। ओके, सिक्स है आपका लुक, लुक मतलब बच्चों देखना, बुक मतलब किताब। देखो आवाज़ सेम है, लुक बुक। ओके, तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो मिले। एंड आप इस चैप्टर को पढ़ लो अच्छे से और लर्न कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स हैं। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.